जय हिंद, आप सभी का बहुत बहुत welcome है आपके अपने YouTube channel the smart edu for you में। और आज के सेशन में हम लोग फिजिक्स का जो सेकंड चैप्टर है ना, जिसको हम लोग कहते हैं Scalar And Vector quantities या वेक्टर एंड स्केलर क्वांटिटीज़, हिंदी में सदिश एवं अदिश राशियाँ, इसको हम लोग पढ़ने वाले हैं। और आज के सेशन में हम लोग इसके थ्योरी को कंप्लीट करेंगे और थ्योरी कंप्लीट करने के बाद हम लोग थ्योरी जैसे ही कंप्लीट होता है इसके हम लोग क्वेश्चंस को यानी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को लगाएंगे। ठीक है, यहाँ से ज़्यादा क्वेश्चन नहीं बनता है, एक से दो क्वेश्चन बनते हैं। ठीक है, Scalar And Vector quantities से और एक न्यूमेरिकल पे क्वेश्चन बन जाता है। ठीक है, वो सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा। तो देखो, इसमें हम लोगों को जो चैप्टर में पढ़ना है वो स्केलर वेक्टर क्वांटिटीज़, उनके नोटेशंस और उनका एडिशंस कौन किस किस मेथड से हो सकता है और उनका वियोजन, ठीक है, कंपोनेंट डिवीजन, ये सारी चीज़ें हम लोग आज के इस सेशन में देखने वाले हैं। तो आइए सबसे पहले फिजिकल क्वांटिटीज़ में फिजिकल क्वांटिटीज़ कितने टाइप की होती हैं ये समझते हैं। तो जो फिजिकल क्वांटिटीज़ होते हैं मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन के आधार पे दो प्रकार की हैं आपकी, अदिश एवं सदिश राशियाँ। ठीक है, scalar quantity and vector quantity. Okay, तो अदिश राशियां यानी स्केलर क्वांटिटीज़ की अगर बात करें तो जैसा कि नाम से ही क्लियर है, अदिश यानी कि जिसमें दिशा की ज़रूरत नहीं होती है। ठीक है, इसमें सिर्फ और सिर्फ मैग्नीट्यूड यानी परिमाण की आवश्यकता होती है किसी भी फिजिकल क्वांटिटी को दिखाने के लिए, किसी भी भौतिक राशि को दिखाने के लिए, वो हमारी अदिश राशियां कहलाती हैं। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे लंबाई, दूरी, द्रव्यमान, क्षेत्रफल, समय, ताप, कार्य, ऊर्जा, दाब, ताप, घनत्व, आयतन, विद्युत धारा, ये सभी आपकी क्या होती हैं, अदिश राशियां यानी स्केलर क्वांटिटीज होती हैं। वहीं अगर हम सदिश राशियां यानी कि वेक्टर क्वांटिटीज़ की बात करें तो वेक्टर क्वांटिटीज़ कौन सी क्वांटिटीज़ होती हैं, तो वे क्वांटिटीज़, वे फिजिकल क्वांटिटीज़ जिनको शो करने के लिए, जिनको दिखाए दिखाने के लिए, जिनको डिफाइन करने के लिए हमको डायरेक्शन के साथ साथ मैग्नीट्यूड की भी ज़रूरत होती है, उसे हम लोग क्या कहते हैं, यानी कि दिशा के साथ साथ परिमाण की भी आवश्यकता होती है, उसे हम लोग सदिश राशि यानी कि वेक्टर क्वांटिटीज़ कहते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे अगर हम बात करें तो विस्थापन, वेग, त्वरण, बल, संवेग, आवेग, भार, विद्युत क्षेत्र आदि, ये सभी आपके क्या हैं, सदिश राशियां हैं, नहीं वेक्टर क्वांटिटीज हैं। इतना आपको समझना है। ओके, सदिश निरूपण यानी कि वेक्टर नोटेशन की अगर हम बात करें तो किसी भी सदिश को नोटेट नोटेशन करने के लिए तो देखो, अगर आप उसका पूरा ये एरो के फॉर्म में अगर आप बनाते हो तो आप जो है उसको जितना उसका लेंथ होगा, जितना मैग्नीट्यूड होगा, उतने लेंथ का एरो बना लो और उसी डायरेक्शन में बना लो जो डायरेक्शन है उस वेक्टर का, और आप कुछ इस टाइप से उसको शो कर सकते हैं। अगर सिंबल में हमको या उसका वो निरूपण नोटेशन लिखना हो तो ए के ऊपर हम लोग जो है यहाँ पे एरो बना देते हैं, तो ये वेक्टर को नोटेशन करता है। तो देखो यहाँ पे क्या कह रहा है, सदिश राशियों को तीर द्वारा निरूपित किया जाता है। तीर के नोक जिसे बाणाग्र कहते हैं सदिश की दिशा को व्यक्त करता है, यानी जो ये एरो जिस डायरेक्शन में होगा, जो जिस तरफ इशारा कर रहा होगा वो डायरेक्शन होगा। ओके, तथा तीर की लंबाई सदिश के परिमाण को व्यक्त करती है, यानी कि जो भी वेक्टर है उसका जो इसकी लंबाई है वो मैग्नीट्यूड को शो कर रही है, और इसको जो है सदिश सदिश को जो है ए की के ऊपर जो है एरो के हेल्प से हम लोग इसको शो करते हैं। ठीक है, तो ये होता है एरो को शो करने का तरीका। अगला टॉपिक देखना क्या कह रहा है, सदिश राशियों से संबंधित महत्वपूर्ण बिंदु यानी important points regarding vector quantities. सबसे पहला यहाँ पे जो यहाँ पे टॉपिक है वो है शून्य सदिश यानी कि जीरो और नल वेक्टर। ठीक है, तो ऐसा सदिश जिसका परिमाण यानी मैग्नीट्यूड जीरो होता है वो शून्य सदिश कहलाता है। इसका दिशा अनिश्चित यानी इनडेफिनिट होता है, जैसे ए बराबर बी और ए माइनस बी बराबर जीरो। ओके, एकांक सदिश यानी यूनिट वेक्टर की बात करें तो यूनिट वेक्टर सबसे पहले तो इसको शो कैसे करते हैं ये समझ लो, ए की पावर कैप से, ए कैप से डिनोट करते हैं हम लोग यूनिट वेक्टर। तो मतलब ऐसा वेक्टर जिसका मैग्नीट्यूड जो हो वो एक, एक यूनिट हो यानी कि एक हो, वो आपका क्या कहलाता है, वो आपका एकांक सदिश यानी यूनिट वेक्टर कहलाता है। वो ए कैप से डिनोट करते हैं। A cap is equals to होता है वेक्टर ए अपॉन में मॉड ऑफ ए। ठीक है, अब मॉड क्या है और ए क्या है ये सारी चीज़ें हम ऑब्जेक्टिव में बताएंगे। हालांकि फिर भी समझ लो, अगर वेक्टर ए बराबर लिखा हुआ A I plus B J plus C C K, ठीक है, कैप ये लिखा हुआ है और आपसे कह रहा है कि आप हमको यूनिट वेक्टर यानी ए कैप बताओ, तो आप इसको लिखोगे, ठीक है, यानी A I cap plus B J cap plus C K cap लिखोगे, ठीक है, और अपॉन में आप स्क्वायर रूट के अंदर मॉड निकालने के लिए आई कैप का जो कोफिशिएंट है यानी ए का स्क्वायर करोगे, प्लस लगाओगे, फिर जे कैप के बगल में जो बी लिखा है उसका स्क्वायर करोगे, प्लस के कैप के बगल पे जो लिखा है उसका सी का स्क्वायर करोगे और आपका ए कैप निकल गया। इसको हम कैलकुलेट कर लेंगे। ओके, तो इस तरह से हम लोग जो है यूनिट वेक्टर निकालते हैं। अगला टॉपिक है हमारा सदिशों का योग यानी एडिशन ऑफ वेक्टर्स। तो हम सबसे पहले अगर अदिश राशियों की बात करें तो अदिश राशियां जो है हमारा जो एल्जेब्रिक मेथड होता है एडिशन एंड सब्सट्रैक्शन का, जोड़ने और घटाने का, यानी सामान्य विधि जिसको आप कह सकते हैं, वो मेथड हम लोग यूज करते हैं। लेकिन वेक्टर क्वांटिटीज़ में बीजगणितीय का साधारण नियम से हम लोग जोड़ना या फिर घटाना नहीं कर सकते, तो इसलिए हम लोग कुछ अलग मेथड्स का यूज करते हैं, ठीक है। यदि दोनों सदिश ए तथा ए एक ही दिशा में है तो दोनों सदिशों का जो योग होगा वो आर बराबर ए प्लस बी होगा, सॉरी ठीक है होगा। यदि सदिश बी और सदिश ए, यहाँ बी होगा तब ऐसा बनेगा, ठीक है। यदि सदिश बी और सदिश ए के विपरीत दिशा में है तो सदिश सदिशों का जो योग होगा वो r is equals to A minus of B होगा, इज इक्वल्स टू या फिर ए माइनस बी होगा। ओके, तो यहाँ ऐसे समझो कि अगर कोई दो वेक्टर्स हैं, वेक्टर ए कुछ इस डायरेक्शन में है और वेक्टर बी भी इसी डायरेक्शन में और दोनों का एडिशन करना है तो रिजल्टेंट इज इक्वल्स टू हो जाएगा ए प्लस बी। ओके, वहीं अगर हम यूँ कहें कि हमारा एक वेक्टर इधर है ए और दूसरा वेक्टर इधर है बी, तो और इन दोनों का हम लोग को रिजल्टेंट निकालना है यानी ऐड करना है, तो ये हो जाएगा A plus minus of B, क्योंकि इसका डायरेक्शन उल्टी दिशा में है ए के रेफरेंस में। ओके, तो इस तरह से आप समझो इसको, ये ऐसे लिखा हुआ है, ठीक है। सदिशों के योग के दो नियम हैं, ठीक है। यह किसी भौतिक राशि के सदिश होने के लिए एक अतिरिक्त आवश्यक शर्त भी है, ठीक है। यानी कि एक अतिरिक्त आवश्यक शर्त ये भी है किसी भी फिजिकल क्वांटिटी के वेक्टर होने की कि उसको वेक्टर लॉ को फॉलो करना होगा, ठीक है। यानी कि वेक्टर के अनुसार एडिशन होगा, वेक्टर के अनुसार ही उसका सब्सट्रैक्शन होगा। त्रिभुज का नियम यानी लॉ ऑफ ट्रायंगल की अगर हम बात करें तो इसे ती सिर, सिर पूंछ का नियम भी कहा कहा जाता है, और जिसमें एक सदिश के सिरे सिर पर दूसरे की पूंछ इस प्रकार रखते हैं कि उनकी दिशा अपरिवर्तित रहे और हमें दोनों सदिशों का एक परिणामी, एक रिजल्टेंट सदिश मिलता है। दिए गए चित्र में ए तथा बी दो सदिश, परिणामी जो सदिश है उनका वो आर है। ओके, सपोज that यहाँ पे दो आपके वेक्टर दिए हुए हैं, ये है हमारे पास वेक्टर ए और ये है हमारे पास वेक्टर बी। इन दोनों को ऐड करना है, तो ऐड करने के लिए हम वेक्टर ए को जितना उसका मैग्नीट्यूड यानी जितनी लेंथ है उतना लिखेंगे और उसी डायरेक्शन में लिखेंगे, और वेक्टर बी को ऐड करना है ए में, तो वेक्टर ए के हेड से वेक्टर बी के पूंछ को मिला देंगे और उसी डायरेक्शन में वेक्टर बी को रखेंगे। अब वेक्टर ए के पूंछ से वेक्टर बी के हेड को मिला देंगे और यही हमारा रिजल्टेंट होगा जो कि ए प्लस बी होगा यहाँ पे। ओके, अब यहाँ पे यहाँ पे इसको थोड़ा और आगे बढ़ाएं तो ये एंगल थीटा, ये 180 माइनस थीटा यानी पाई माइनस थीटा हो जाएगा, ठीक है। बाकी यहाँ पे वही नाम वगैरह नॉमेनक्लेचर वगैरह कर दिया गया है, बाकी सेम चीज़ है। ओके, तो यह यहाँ तीन सदिशों क्रमशः त्रिभुज की भुजाएं ए बी बी सी और ए सी हैं, ठीक है।
अगला जो मेथड है वो है समांतर चतुर्भुज का नियम या फिर पैरेललोग्राम मेथड भी इसको कहते हैं या लॉ ऑफ पैरेललोग्राम भी कहते हैं। इसमें दो सदिशों ए तथा बी को समांतर चतुर्भुज की दो आसन्न भुजाओं की तरह प्रयुक्त करते हैं, लाइक कुछ इस टाइप से। जैसे जिस डायरेक्शन में सबसे पहले ए लिखा है उसको लिख लेते हैं और अब जो जो बी है उसकी पूंछ से ए की पूंछ को मिलाते हैं कुछ इस टाइप से, और एक यहाँ से सॉरी एक यहाँ पे जो वेक्टर हमारा बी है इसके पैरेलल में जो है एक ऐसे डॉट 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 करके लाइन खींचते हैं और उसके बाद वेक्टर ए के पैरेलल में यहाँ से हम कुछ एक लाइन खींचते हैं और उसके बाद यहाँ से इस पॉइंट से मिला देते हैं एक लाइन ले जा करके, और ये जो लाइन होती है यही रिजल्टेंट होता है आर, ठीक है, जो कि ए प्लस बी हमें यहाँ पे देता है। ओके, तो इस टाइप से भी हम लोग निकालते हैं। तो यहाँ पे जो ये रिजल्टेंट आर निकलेगा इसका फॉर्मूला बनता है जो कि यहाँ पे आप देख सकते हैं, A square plus square root के अंदर A square plus B square plus two A B cos theta. यहाँ से आपको अगर थीटा निकालना हो या यूँ कहें कि ये जो अल्फ़ा है ये अल्फ़ा निकालना हो, अल्फ़ा एंगल यानी angle between resultant and vector A अगर आपको निकालना है तो tan alpha is equals to हो जाएगा आपका बी साइन थीटा अपॉन में A plus B cos theta. बस आप इतना याद रखो। ओके, तो ये दोनों फार्मूले इंपॉर्टेंट हैं, याद रखो, क्वेश्चन सॉल्व करते समय आ सकते हैं, बाकी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से उतना इम्पोर्टेंट नहीं है, लेकिन आप पढ़ लेंगे तो अच्छा ही रहेगा। ठीक है, चलो अब देखो इस रिजल्टेंट का अलग अलग एंगल पे इसने वैल्यू दे रखा है। अगर थीटा बराबर 90 डिग्री होगा तो आप जानते हैं cos 90 is equal to होता है वैल्यू यहाँ पे ज़ीरो। ओके, तो कॉस 90 की वैल्यू यहाँ पे होती है ज़ीरो, तो यहाँ पे हो जाएगा रिजल्टेंट ज़ीरो। ओके, यानी कि शून्य सदिश प्राप्त होगा। अगर रिजल्टेंट थीटा बराबर 180 डिग्री मिलता है तो यहाँ आर बराबर ए माइनस बी यानी कि न्यूनतम मिनिमम हमको रिजल्टेंट मिलेगा, और थीटा बराबर अगर ज़ीरो डिग्री होता है तो हमको मैक्सिमम रिजल्टेंट मिलेगा। ओके, तो ये सारी चीज़ें हैं। एनालिसिस ऑफ वेक्टर्स यानी सदिशों का वियोजन अगर बात करें तो यदि एक्स वाई प्लेन में एक्स वाई प्लेन में एक सदिश वेक्टर ए जो है इस तरह है कि एक्स एक्सिस के धनात्मक दिशा की आ, साथ इसका कोण जो है वो थीटा एंगल है। ओके, तो सदिश का वियोजन चित्रानुसार जो है करते हैं। तो यहाँ पे देखो कोई वेक्टर ये ए है कुछ जो कि यहाँ पे एक्स एक्सिस के साथ यहाँ पे theta angle positive X axis के साथ थीटा एंगल बता रहा बना रहा है। तो इसके दो कंपोनेंट, एक तो ए डैश बन जाएगा और दूसरा ए डबल डैश बन जाएगा। ए डैश जो कि आपका यहाँ पे हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है, ए डबल डैश जो कि आपका यहाँ पे वर्टिकल कंपोनेंट है। ओके, तो यहाँ पे अगर आप इसको देखें तो ये एक ट्राइंगल बन रहा है यहाँ पे, तो ये ट्राइंगल ओ ए मान लो इसको बी रख लेते हैं, तो ट्राइंगल ओ ए बी है एक तरह से, ठीक है। और यहाँ पे अगर आपको थीटा लिखना होगा, मान लो कॉस थीटा अगर आप लिखते हो, ठीक है, तो इस हिसाब से आपको यहाँ O A dash is equals to A cos theta मिल जाएगा। और ओ ए डबल डैश अगर हम बात करें तो ए साइन थीटा आपको यहाँ पे मिल जाएगा। इस प्रकार से ट्राइंगल के हिसाब से आप कॉस थीटा फाइंड करोगे, साइन थीटा, तो आपको ये मिल जाएगा। ओके, तो यहाँ से ये दो वैल्यू यानी कि इसी को कहते हैं horizontal and vertical component. Okay, ये आपको मिल जाएंगे। ओके, चलिए अगला कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स दिए हुए हैं। तो यहाँ पे देखो, भौतिक राशियों को दो भागों में विभक्त किया गया है, सदिश एवं अदिश राशियाँ। सदिश होने के लिए आवश्यक है कि इसमें दिशा परिमाण के साथ साथ भौतिक राशियां सदिशों के योग यानी कि वेक्टर लॉ को फॉलो करना इंपॉर्टेंट है। ओके, अगला पॉइंट जो है, दो सदिश सदिशों जिनके बीच का कोण जो है वो थीटा है कि परिणामी का मापांक यानी कि मॉडुलस उनके बीच के कोण पर निर्भर करता है, जहां परिणामी का मापांक जो है वो resultant is equal to A square plus B square square root के अंदर plus two A B cos theta ये है, ठीक है। स्क्वायर रूट के अंदर A square plus B square plus two A B cos theta है। मैंने कहा था ना ये इंपॉर्टेंट है, ये याद रखो। ओके, क्वेश्चन नहीं आते, उतना कम ही क्वेश्चन आए हैं इस पर। चलो अगला पॉइंट देखो, अदिशों का जोड़ या घटाव जो होता है वो एल्जेब्रिक मेथड से हम लोग कर सकते हैं, लेकिन जो वेक्टर है उसका नहीं कर सकते। विद्युत धारा में दिशा और परिणाम परिणाम दोनों होते हैं, किंतु यह क्या है, फिर भी ये जो है सदिश नहीं है, अदिश राशि है। एक्चुअली इसको टेंसर में गिनते हैं, टेंसर काउंट करते हैं, जो कि हायर एजुकेशन में आप जब जब जाएंगे तो आपको ये सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आएंगी जो मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। टेंसर वगैरह आगे की क्लासेस में आपको बताया जाएगा। तो अभी तक अगर आपने हमारे ऐप को ज्वाइन नहीं किया है तो ऐप को जा कर के ज्वाइन कर लीजिए। The smart edu for you हमारे ऐप का नाम है, प्ले स्टोर से आप डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, तो वहाँ से भी आप क्लिक करेंगे तो प्ले स्टोर से आप जा कर के डाउनलोड कर पाएंगे, ठीक है। जहाँ पे आपको मिल जाते हैं हर एक क्लास की क्विजेस, साथ में क्लासेस जो मिलेंगे वो चैप्टर वाइज आपको मिल जाएंगे, वहाँ पे चैप्टर वाइज सब्जेक्ट वाइज मिल जाएंगे, उन्हीं के साथ क्विजेज मिल जाएंगे, उस क्लास की PDF आपको मिल जाएगी। साथ ही में 21 सेट का आपको PYQ original previous year question paper के PDF मिल जाएंगे, ठीक है, जो कि टेस्ट सीरीज़ के अंदर टेस्ट टारगेट 2023 के अंदर आपको मिल रहा है। साथ में 21 सेट के ऊपर आपका ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर पे आधारित ही मॉक टेस्ट आपको मिल जाएगा। तो ये सारी सुविधाएं हमारे आपको ऐप में मिल जाएंगी, तो वो आप जा कर के वहाँ से ज्वाइन कर लीजिए। साथ ही आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि क्लासेस की जो अपडेट होती है वो टेलीग्राम ग्रुप में ही आती है टाइम टू टाइम।
ठीक है। और कोई भी दिक्कत अगर आपको आती है तो nine zero seven six nine two nine seven eight four पे आप अपना मैसेज दे दीजिए, ठीक है। जब भी मुझे टाइम मिलेगा हम आपके मैसेज का रिप्लाई दे देंगे, आपका जो भी क्वेरी होगा उसको कंप्लीट कर देंगे। साथ ही आप हमारे इंस्टा पे हमको फॉलो कर सकते हैं, Sonu I four five zero हमारी इंस्टा आईडी है। तो आज के सेशन में बस इतना ही, मिलेंगे किसी अन्य वीडियो लाइव सेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी स्वस्थ रहें, मस्त रहें।